देश में लोकसभा चुनाव का समय चल रहा है। सात चरणों में होने वाले लोकसभा चुनाव में से पांच चरणों के चुनाव हो चुके हैं। पिछले लोकसभा चुनाव में भाजपा बहुमत और कई दलों के समर्थन के बाद सत्ता में आई। इस बार भारतीय जनता पार्टी के नेता 400 पार सीटों का दावा कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के नेता हर चुनावी रैली में अब की बार 400 पार का दावा कर रहे हैं। इस पर शुक्रवार को कांग्रेस अध्यक्ष mallikarjun kharge ने आश्चर्य जताते हुए कहा कि भारतीय जनता पार्टी हर जगह हार रही है तो प्रधानमंत्री 400 पार से अधिक सीटें जीतने का नारा कैसे लगा रहे हैं। mallikarjun kharge ने कहा कि इंडिया ब्लॉक को बहुमत मिलने की पूरी संभावना है। कलबुर्गी में खरगे ने कहा कि यह जनता और प्रधानमंत्री मोदी के बीच का चुनाव है। आज लोग बढ़ रही महंगाई और बेरोजगारी से बहुत निराश हैं। कांग्रेस अध्यक्ष ने कहा कि लोकतंत्र और भारतीय संविधान पर बड़ा हमला हो रहा है। उन्होंने कहा कि भाजपा स्वायत्त संस्थाओं का दुरुपयोग कर प्रशासन चला रही है। इस कारण जनता उनसे परेशान है। जनता इंडिया गुट का समर्थन कर रही है। उन्होंने कहा, इंडिया ब्लॉक को बहुमत मिलने की संभावना है। खरगे ने लोगों से 4 जून तक इंतजार करने को कहते हुए कहा कि चुनाव नतीजों के आधार पर आगे की कार्रवाई की जाएगी। खरगे ने कहा कि उदाहरण के लिए 2019 के चुनाव में अगर कांग्रेस ने एक सीट जीती थी। प्रहलाद जोशी ने कहा है कि अगर कांग्रेस 4 सीटें जीतेगी तो क्या यह वृद्धि नहीं है, है या यह कमी है। कांग्रेस अध्यक्ष ने कहा कि तेलंगाना में जहां कांग्रेस हाल ही में सत्ता में आई है, वहां 2019 में उसे 2 सीटें मिली थी। वहां कांग्रेस की सीटों की संख्या बढ़ेगी। उन्होंने कहा कि हमारा गठबंधन सहयोगी द्रमुक बरकरार है। खरगे ने दावा करते हुए कहा कि केरल में हमें अधिक सीटें मिलेंगी। महाराष्ट्र में अघाड़ी को 50% से अधिक मिलेगा। खरगे ने कहा, मैं समझने में असमर्थ हूं कि जब भाजपा की सीटों की संख्या हर जगह कम हो रही है तो उन्हें 400 पार से अधिक सीटें कैसे मिलेंगी। उन्होंने कहा कि राजस्थान में हम शून्य थे, इस बार हमें 7 से 8 सीटें मिलेंगी। मप्र में हमने 2 सीटें जीती थी, वहां भी सीट बढ़ेंगी। छत्तीसगढ़ में हमें सीटें मिलेंगी। जहां भाजपा का वर्चस्व था वहां इनकी संख्या कम होगी। खरगे ने कहा, इंडिया ब्लॉक को अधिक सीटें मिलने के पर्याप्त संकेत हैं।
खरगे ने सीट जीतने के सवाल पर कहा, मैंने इस तरह की गणना नहीं की क्योंकि राजनीति में ऐसी गणना दुर्लभ है। उन्होंने कहा कि हमारे मुताबिक भाजपा हार रही है। कांग्रेस अध्यक्ष ने PM Modi से सवाल पूछते हुए कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को कैसे पता चला कि भाजपा 400 से ऊपर सीटें जीत रही है, जबकि वह हर जगह हार रहे हैं।
एग्जिट पोल 2024 1 जून शाम 6 बजे से लोकसभा चुनाव के नतीजे 4 जून सुबह 7 बजे से। देखिए चुनाव नतीजों से जुड़ी हर खबर सबसे पहले, सबसे सटीक, केवल Amar Ujala पर। Amar Ujala dot com.